नमस्कार, Hindi Sahitya Warta में आप हैं इस वक्त सुभाष ठाकुर के साथ। दोस्तों, अगर आप भी LT commission की तैयारियां कर रहे हैं तो ये वीडियो आपके लिए बेहद उपयोगी है। इस वीडियो में हम discuss करेंगे कि किस तरीके का पैटर्न LT commission की परीक्षा में रखा जाता है और कितने प्रश्न कहां से पूछे जाते हैं और कौन-कौन से ऐसे टॉपिक्स हैं जिन पर हमें फोकस करने की ज़्यादा ज़रूरत रहती है। तो चलिए दोस्तों, आज हम discuss कर रहे हैं वैसे सॉल्व जो पेपर 2018 का है उसको हम discuss करेंगे। उससे पहले हम देख लेते हैं कि किन किन टॉपिक से प्रश्न कितने कितने पूछे जाते हैं। तो देखिए, यहाँ पर मैंने सात आठ टॉपिक रख दिए हैं कि कहीं से प्रश्न पूछे जाते हैं। लेकिन दूसरी चीज़ और देखी जाए, जब से ये 2017 तक ये परीक्षा होती थी तो 200 प्रश्न इसमें पूछे जाते थे, तो वहाँ पर जो पारिभाषिक शब्दावली थी उसके प्रश्न भी पूछे जाते थे। हालांकि 2018 के बाद जब से 170 प्रश्न पूछे जाने लगे हैं तब से जो पारिभाषिक शब्दावली है वो अब नहीं पूछी जाती है। तो देखिए, जो कुल मिला के जो पैटर्न है या जो टॉपिक्स हैं वो ये हैं जो प्रमुख हैं जहां से प्रश्न पूछने की संभावना अधिक रहती है। देखिए कौन-कौन से हैं। हिंदी साहित्य एवं व्याकरण है, तो यहाँ से आपको 100 प्रश्न पूछे जाते हैं। इसमें आपका हिंदी लिटरेचर भी आता है, आपका भारतीय काव्यशास्त्र भी आता है, पाश्चात्य काव्यशास्त्र भी आता है, या फिर जो दूसरी चीज़ें आपके व्याकरण के अंतर्गत जो भी चीज़ें आती है, चाहे उच्चारण स्थान से लेकर के आपका वर्ण से लेकर के आपका छंदों तक, ठीक है, छंद अलंकार वगैरह वगैरह जो भी हैं, रस तक, सारी चीज़ें किस में आ जाती हैं, हिंदी साहित्य और व्याकरण में आती हैं। दूसरा है देखिए आपका शिक्षण मनोविज्ञान और शिक्षण आयोग, तो ये टीचिंग साइकोलॉजी बहुत ज़रूरी है। अगर आपने LT commission की तैयारी करनी है तो 20 प्रश्न यहाँ से पूछे जाते हैं इन दोनों से, ठीक है। इसके अलावा थोड़ा सा आपको रीजनिंग, 2-3 प्रश्न रीजनिंग के पूछे जाते हैं। और हिस्ट्री, ये बहुत ज़रूरी है क्योंकि आपको हिस्ट्री की कुछ एक चीज़ें, चाहे आपका प्राचीन इतिहास हो, चाहे आपका मध्यकालीन इतिहास हो या फिर आधुनिक इतिहास हो, थोड़ी थोड़े जो जो इसके महत्वपूर्ण बिंदु हैं उनको देखना बहुत ज़रूरी है। या जो प्रमुख लड़ाइयाँ इतिहास में कौन-कौन सी हुई है उनके बारे में ही ज़्यादातर प्रश्न पूछे जाते हैं। ऐसा नहीं है कि बिल्कुल डीप जाके आपको जो है हिस्ट्री पूछी जाएगी, बिल्कुल नॉर्मल सी हिस्ट्री इसमें रखी जाती है। तो जो मुख्य मुख्य चीज़ें हैं उनको ही फोकस करना है। और परीक्षा जैसे जैसे नज़दीक आ रही है, हमारा एक ही काम रहता है कि हमने अब स्मार्ट स्टडी करनी है, ना कि हार्ड वर्क करना है, जो हम बोलते हैं ना जिसको कि गधा वर्क नहीं करना है। अब बिल्कुल स्मार्टली हमें स्टडी करने की ज़रूरत है। तो मेन मेन जो टॉपिक्स हैं उनको ही हमने क्लियर करना है। देखिए साइंस और ज्योग्राफी ये दोनों साथ साथ चलते हैं और इनसे भी थोड़े थोड़े प्रश्न जो है कुल मिला के पूछे जाते हैं। अगर हम पॉलिटिकल की बात करें तो पॉलिटी से भी थोड़े से प्रश्न पूछे जाते हैं, या यूँ मान के चलिए 7-8 प्रश्न यहाँ से पूछे जाते हैं। करंट अफेयर से भी इतना ही रेशो रखा जाता है आपका कुल मिला के। और एच पी जी के में लास्ट ईयर जैसे आप देख रहे हैं वहाँ पर कितने प्रश्न पूछे गए थे, तो आपको एच पी के लगभग 15 प्रश्न पूछे गए थे। तो इतने ही प्रश्न जो है यहाँ से बनने की संभावना अधिकतम 20 मान के चलिए कि इससे ज़्यादा तो एच पी जी के का भी नहीं आएगा। और यहाँ से भी सामान्य सा जी के ही पूछा जाता है एच पी का, और फिर इंडियन और वर्ल्ड जी के जो करंट वगैरह में ये सारा कुछ इसी में ही समाहित हो जाता है। तो कुल मिला के यही चीज़ें हैं। और इसके अलावा इंग्लिश के भी अब सिर्फ दो या तीन ही प्रश्न पूछे जा रहे हैं जब से ही आपका 170 जो प्रश्न आ रहे हैं, ठीक है। तो वो भी खासकर जैसे आपका इंटरनिम हो गया या फिर करेक्शन ऑफ स्पेलिंग्स हो गया या फिर ईडियम फ्रेजेस, इस तरीके से सिर्फ दो या तीन प्रश्न ही इंग्लिश के पूछे जाते हैं। तो ये आपका पूरा का पूरा syllabus है एक तरीके से कि इन्हीं जो टॉपिक से आपको प्रश्न बनने की संभावना रहती है। तो चलिए अब हम देख लेते हैं 2018 में जो LT commission की परीक्षा हुई थी उसमें किस तरीके के प्रश्न पूछे गए थे, उनको हम discuss कर लेते हैं। तो यहाँ पर देखिए पहला जो प्रश्न है, हिंदी साहित्य के प्रारंभिक काल को सिद्ध सामंत काल नाम किसने दिया? तो यहाँ पर मैं चलते चलते आपको सिर्फ इसके उत्तर बता रहा हूँ अभी फ़िलहाल, क्योंकि अगर हम सभी प्रश्न को बिल्कुल डिटेल से करने जाएंगे तो इसमें बहुत ज़्यादा टाइम लग जाएगा और हमारी वीडियो जो है वो बहुत लंबी हो जाएगी। आगे हम कभी इसको दोबारा करेंगे तो वहाँ पर हम इसको अच्छे से इनको एक एक जो इनके टॉपिक्स हैं, इनके जो आगे विकल्प हैं, उनको discuss करेंगे। लेकिन यहाँ पर आज मैं आपको सिंपली इसका उत्तर बता रहा हूँ और एक पैटर्न जैसा आपको पता लग जाए कि किस तरीके से आ रहे हैं, ताकि इससे पहले वाली जो हमने वीडियो डाल दी है 2019 वाली, उसको भी आप अच्छे तरीके से देख लें कि वहाँ पर क्या प्रश्न पूछे गए थे और यहाँ पर क्या प्रश्न पूछे गए थे। अगर आपको इन क्वेश्चंस की पीडीएफ चाहिए होंगी तो आप मेरे टेलीग्राम ग्रुप के साथ जुड़ सकते हैं और उसका जो लिंक है वो आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो चलिए जो पहला प्रश्न है देखिए, वो कहते हैं कि हिंदी साहित्य के प्रारंभिक काल को सिद्ध सामंत काल नाम किसने दिया? तो देखिए इसका जो सही उत्तर होगा वो होगा आपका विकल्प नंबर सी, महापंडित राहुल सांकृत्यायन। क्लियर है? तो सांकृत्यायन जी ने क्या कहा था, इसको सिद्ध सामंत काल कहा था। अगला जो प्रश्न है देखिए, जय मयंक जस चंद्रिका के रचनाकार कौन हैं? तो ये हैं आपके मधुकर कवि। ठीक है, नेक्स्ट आता देखिए, भक्ति काल का नाम किसका दिया हुआ है? आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी ने। फिर आता है रीतिकाल को अपकर्ष काल नाम किसने दिया? तो ये नाम दिया था देखिए डॉक्टर गणपति चंद्र गुप्त जी ने। ठीक है, विकल्प नंबर डी इसका क्या होगा, सही उत्तर होगा। नेक्स्ट देखिए, जनक पचीसी के रचनाकार कौन है? तो जितने भी रीतिकालीन कवि हैं उनको यहाँ पर रखा गया है, तो मंडन इसका जो है सही उत्तर होगा। यहाँ पर मुंडन हो गया, इसको आप मंडन पढ़िएगा। ठीक है, नाथुराम शर्मा शंकर किस युग के साहित्यकार हैं? तो देखिए ये हैं आपके द्विवेदी युगीन साहित्यकार। तो देखिए यहाँ तक जितने भी प्रश्न पूछे गए हैं इनमें से आपने एक चीज़ ध्यान रखनी है कि ये किस तरीके का प्रश्न पूछा जा रहा है। देखिए पहले इन्होंने शुरुआत कहाँ से की, आदिकाल से की, रीतिकाल से की, नामकरण से ही प्रश्न पूछ रहे हैं। फिर जो है जो काल विभाजन के अंतर्गत जो प्रमुख कवि हैं या उनका क्या पूछ रहे हैं वो कि वो किस युगीन के कवि हैं। तो ये मेन मेन चीज़ें ही पूछ रहे हैं, देखिए ज़्यादा डीप जाके नहीं बताया पूछा गया है। नेक्स्ट देखिए, समालोचक मासिक साहित्यिक पत्रिका किस युग में प्रकाशित हुई? तो अब पत्रिका से प्रश्न पूछा गया है देखिए, तो इसका जो सही उत्तर है यह आपका द्विवेदी युग। ठीक है ना। भगवती चरण वर्मा किस वाद से जुड़े हैं? तो मैक्सिमम प्रश्न इस तरीके से ही आ रहे हैं देखिए कि ये युगीन है या वाद के किस बात के हैं। तो भगवती चरण वर्मा जो हैं देखिए ये आपके प्रगतिवादी हैं। कृषक क्रंदन किसकी काव्य रचना है? तो ये गया प्रसाद शुक्ल स्नेही की रचना है। ठीक है, नेक्स्ट आता है देखिए, एकांत संगीत के रचनाकार कौन हैं? तो एकांत संगीत किसकी है? ये है आपके हरिवंश राय बच्चन जी की कविता।
ठीक है, नेक्स्ट देखिए, जमीन पक रही है किसकी रचना है? तो ये है विकल्प नंबर सी, केदारनाथ सिंह। सूरज का सातवां घोड़ा किसका उपन्यास है? तो ये धर्मवीर भारती का उपन्यास है। रुकोगी नहीं राधिका के रचनाकार के नाम बताइए, तो यह है उषा प्रियंवदा। ठीक है, महादेवी वर्मा को किस रचना पर ज्ञान ज्ञानपीठ पुरस्कार मिला? तो ये मिला है महादेवी वर्मा को यामा पर। विकल्प नंबर बी इसका क्या होगा? सही उत्तर होगा। हरिवंश राय बच्चन को किस रचना पर साहित्य अकादमी पुरस्कार मिला है? दो चट्टाने। अधोलिखित में से कौन सी रचना कृष्ण काव्य में आती है? तो कृष्ण काव्य के अंतर्गत जो रचना आती है देखिए वो है आपका विकल्प नंबर सी, परमानंद सागर। निम्नलिखित में से कौन सी रचना खंड काव्य है? तो देखिए कामायनी महाकाव्य, पद्मावत भी महाकाव्य, रामचरित भी महाकाव्य, बचता है आपका जयद्रथ वध। सत्रह का होगा विकल्प नंबर बी। लुईपाद के पद कौन सा काव्य है? तो ये है आपका देखिए विकल्प नंबर सी, सिद्ध काव्य। अठारह का क्या होगा? सी होगा। नेक्स्ट देखिए, रविदास कौन सी काव्यधारा के कवि हैं? तो रैदास जी थे, ये थे आपके ज्ञानमार्गी, है ना। बिहारीलाल कौन सी काव्यधारा से संबंधित हैं? तो ये प्रश्न बहुत बार परीक्षा में पूछा जाता है। रीति सिद्ध इसका सही उत्तर होगा। तो यहाँ से आपको ये पता भी होना चाहिए कौन से रीति सिद्ध हैं, कौन से रीतिबद्ध हैं और कौन से रीति मुक्त कवि हैं, ये प्रश्न अक्सर पूछा जाता है। ठीक है, भूषण का काव्य किस कोटि का है? तो देखिए इसका जो सही उत्तर होगा ये होगा वीर काव्य का। लीलाधर जगूड़ी कौन से काल के कवि हैं? तो ये है आपके विकल्प नंबर सी, साठोत्तरी कवि, है ना। नेक्स्ट देखिए, मोहन राकेश किस युग के कहानीकार हैं? तो मोहन राकेश जो कहानीकार हैं देखिए ये है स्वातंत्र्योत्तर कहानी के, मतलब स्वतंत्रता के बाद के। नेक्स्ट है पांडे बेचन शर्मा उग्र किस युग के उपन्यासकार हैं? तो पांडे बेचन शर्मा उग्र जो हैं देखिए ये है आपका विकल्प नंबर बी, प्रेमचंद युगीन। धर्मवीर भारती किस युग के नाटककार हैं? तो ये यहाँ से देखिए जो अभी तक हमने प्रश्न देखे हैं, मैक्सिमम प्रश्न किस तरीके से पूछे जा रहे हैं कि कौन सा कवि या कौन सा उपन्यासकार या फिर कहानीकार किस युग का है, ये देखना आपने सिंपली सा था। ठीक है, अगला है देखिए, धर्मवीर भारती किस युग के नाटककार हैं? तो इसका जो सही उत्तर है देखिए आपका विकल्प नंबर सी, प्रसादोत्तर युग। संविधान के किस अनुच्छेद में हिंदी को राजभाषा और लिपि देवनागरी स्वीकार की गई है? तो यह है थ्री फोर थ्री। हिंदी को राष्ट्रभाषा के रूप में प्रस्तुत करने का विचार सबसे पहले किसने दिया? तो यह है आपका देखिए विकल्प नंबर सी, केशव चंद्र सेन। भारत के किस विश्वविद्यालय में हिंदी का पहला हिंदी विभाग स्थापित हुआ? यह था कलकत्ता विश्वविद्यालय। विकल्प नंबर बी इसका क्या होगा? सही उत्तर होगा। उनतीस से देखिए, उच्चारित ध्वनि संकेतों की सहायता से भाव या विचार की अभिव्यक्ति भाषा है, यह परिभाषा किसने दी थी? तो ये दी थी विकल्प नंबर सी देखिए देवेंद्र शर्मा। भाषा विज्ञान में भाषा अधिगमता का अर्थ क्या है? तो इसका जो सही अर्थ है देखिए वो है भाषा को सीखना। अवधि बघेली पहाड़ी को किस भाषा में रखेंगे? तो यह आपकी बोलियां हैं। ठीक है, एस्परांतो भाषा का निर्माण किससे, किसने किया था? तो देखिए इसका जो सही उत्तर होगा ये होगा विकल्प नंबर बी, डॉक्टर जेमेन हॉफ। ठीक है, भाषा का सबसे सूक्ष्म अंग किसे माना जाता है? तो ये है ध्वनि। संस्कृत और फारसी आदि भाषाएं किस भाषा परिवार की हैं? तो देखिए यह है आपकी विकल्प नंबर ए, भारोपीय सतम। ठीक है, हिंदी का उद्भव मूलतः किस प्राकृत से हुआ है? तो हिंदी का जो उद्भव हुआ है ये हुआ है शौरसैनी से। छत्तीसवां है देखिए, अमीर खुसरो की भाषा क्या मानी जाती है? तो यह है खड़ी बोली, है ना, प्रथम कवि माना जाता है इनको खड़ी बोली का। 1826 में हिंदी भाषा का प्रथम शब्दकोश किसने तैयार किया? तो इसका जो सही उत्तर है देखिए यह है गया प्रसाद शुक्ल स्नेही। बनाफरी, मदावरी, नागपुरी आदि किस भाषा की उपबोलियां हैं? तो देखिए इसका जो सही उत्तर होगा यह होगा विकल्प नंबर सी, बुंदेली। ठीक है, 39 है देखिए, सौंदर्य शास्त्र का जनक पश्चिम में किसे माना जाता है? तो पश्चिम में जो सौंदर्य शास्त्र के जनक हैं देखिए वो है Baumgarten. Mallarme, Voltaire, Maeterlinck, W P Yeats का संबंध किस साहित्यिकवाद से है? तो यह आपका प्रतीकवाद से। ओडिसी इलियड महाकाव्य किस कवि की रचनाएं हैं? तो इसका जो सही उत्तर होगा देखिए ये होगा होमर। अधोलिखित में से सिसरो का कौन सा ग्रंथ है? तो जितने भी आपके पाश्चात्य ये विचारक आ रहे हैं देखिए अधोलिखित में से सिसरो का ग्रंथ कौन सा है? तो ये है देखिए विकल्प नंबर बी, डी ओरेटरी। ठीक है, 42 का देखिए क्या होगा बी। 43 है देखिए, कविता में टेक्सचर और स्ट्रक्चर की बात किसने की है? तो इसका सही जो उत्तर होगा ये होगा रैंसम। क्लिंथ ब्रुक्स ने काव्य भाषा का प्रमुख गुण क्या माना है? तो इसका जो सही उत्तर होगा देखिए विकल्प नंबर बी, सांकेतिकता। ठीक है, अगला है देखिए प्रश्न संख्या 45, एलन टेट का अस्तित्व किस पर निर्भर मानते हैं? इसका जो सही उत्तर होगा विकल्प नंबर ए, तनाव या टेंशन। नेक्स्ट है देखिए 46 से 50 तक वाक्यांश के लिए उचित शब्द चुनिए। ठीक है, तो आपका व्याकरण यहाँ से शुरू हो गया है एक तरीके से कि वाक्यांश के लिए आपने एक शब्द को चुनना है। किए उपकार को न मानने वाला, सॉरी किए उपकार को मानने वाला, तो ये वाला प्रश्न बहुत बार परीक्षा में पूछा जाता है, या तो मानने वाला या फिर न मानने वाला। तो इसका जो सही उत्तर होता है देखिए वो होगा आपका कृतज्ञ, जिसने ऋण चुका दिया हो, जो ऋण चुका चुका हो मतलब एक तरीके से उसको क्या कहते हैं, वो होता है आपका उऋण। सिर से पैर तक, सिर से पैर, पैर तक को क्या कहते हैं, आपाद मस्तक। ठीक है, जिस स्त्री का पति विदेश में रहता है तो वो क्या कहलाती है, देखिए उसको कहते हैं प्रोषित पतिका, विकल्प नंबर सी। पचासवां है देखिए, पृथ्वी से संबंध रखने वाला, तो इसका होगा आपका विकल्प नंबर डी, पार्थिव। नेक्स्ट देखिए इक्यावन से साठ तक अंग्रेजी शब्द हेतु हिंदी का परिभाषिक शब्द चुनिए। तो यहाँ पर आपके जो परिभाषिक शब्द हैं वो रखे गए हैं।
अमेंडमेंट मतलब संशोधन, ठीक है। इक्यावन का देखिए क्या होगा, विकल्प नंबर ए। बावन है देखिए सर्कुलर, तो सर्कुलर सर्कुलर का मतलब मतलब क्या है, इसका होगा आपका विकल्प नंबर बी परिपत्र। डिस्पैच तो प्रेषण, सिर्फ प्रेषण, ठीक है। तिरपन का क्या होगा, सी होगा। और उसके बाद अर्न लीव, तो इसका जो सही उत्तर होगा देखिए वो होगा आपका विकल्प नंबर बी अर्जित अवकाश। मेंटेनेंस, तो इसका जो सही उत्तर है देखिए वो है आपका विकल्प नंबर ए अनुरक्षण। क्रेडिटर, तो क्रेडिटर क्या होता है आपका विकल्प नंबर देखिए इसका क्या होगा बी ऋणदाता, ठीक है। अडल्ट्रेशन, तो इसका मतलब क्या है आय, ये है देखिए विकल्प नंबर ए अपमिश्रण, ठीक है। बायोफिजिकल, इसका मतलब क्या है, वो होगा आपका विकल्प नंबर सी जैव भौतिक, ठीक है। उसके बाद है देखिए एपिग्लोटिस, तो इसका मतलब है आपका विकल्प नंबर ए अभिकाकल, ठीक है। डिलीट मतलब विकल्प नंबर बी विलोपन। भरत मुनि का कौन सा ग्रंथ काव्यशास्त्र विषयक है? तो देखिए भरत मुनि का जो ग्रंथ पूछा गया है कि काव्यशास्त्र विषयक कौन सा है, तो भरत मुनि का जो प्रमुख ग्रंथ है वो है आपका विकल्प नंबर ए नाट्यशास्त्र, ठीक है। 62 है देखिए कंप स्वेद मुख का पीला पड़ना आदि कौन सा अभिनय है? तो ये है आपका विकल्प नंबर ए सात्विक। संचारी भावों की संख्या 33, हालांकि यहाँ पर विकल्प में आपको कहीं भी 33 नहीं दिख रहा है, तो 36 इसमें लिखा गया है, तो नियम अनुसार इसके संख्या कितनी है 33। रूपक के कितने भेद माने जाते हैं? 10, ठीक है। प्रश्न संख्या पैंसठ से 70 तक शब्दों की भाववाचक संज्ञा चुनिए। तो देखिए 65 है भारतीय, तो इसकी जो भाववाचक संज्ञा क्या होगी, ये होगी आपकी देखिए विकल्प नंबर सी भारतीयता। कुशल, तो कुशल का क्या होगा आपका कुशलता। सुंदर से विकल्प नंबर सी सौंदर्य। नीला से आपका विकल्प नंबर नीलिमा, ठीक है। नेक्स्ट देखिए योग्य, तो योग्य का विकल्प नंबर आपका होगा बी योग्यता। मनुष्य से मनुष्यता। और पुरुषवाचक सर्वनाम कितने प्रकार के होते हैं? प्रश्न संख्या इकहत्तर है देखिए, तो इसका जो सही उत्तर है देखिए वो होगा आपका विकल्प नंबर ए तीन प्रकार के, ठीक है। मैं आप चला जाऊंगा, मैं आप है, तो ये कौन सा है? देखिए उत्तम पुरुषवाचक, मध्यम पुरुषवाचक या निजवाचक या फिर अन्य पुरुषवाचक, तो इसका जो सही उत्तर होगा वो होगा निजवा निजवाचक। आज गंगा जल मैला हो गया है, विशेषण चुनिए। तो देखिए इसमें जो विशेषण है वो है आपका विकल्प नंबर ए, ठीक है, मैला।
अधोलिखित वाक्य में मुख्य क्रिया चुनिए। मैं यह सामान उठाकर नहीं भाग सकता। तो सही उत्तर है आपका देखिए भाग। क्रिया क्या है यहाँ पर? भागना। अध्यापक ने बच्चों को प्रेमपूर्वक प्रश्न समझाया। वाक्य में कौन सी क्रिया प्रयुक्त हुई है? सकर्मक। अव्यय के कितने भेद हैं? तो ये है आपके नौ भेद। निपात बोधक कौन से हैं? तो निपात बोधक बताना है कौन से हैं, तो इसका जो सही उत्तर होगा देखिए वो होगा विकल्प नंबर डी, ये सभी। प्रज्वलित में कौन सा उपसर्ग प्रयुक्त हुआ है? तो ये हुआ है प्र उपसर्ग, विकल्प नंबर बी। उल्लंघन में कौन सा उपसर्ग है? तो उल्लंघन में देखिए आपका कौन सा है, विकल्प नंबर डी, उत, है ना। तो यहाँ पर आधा लगा है, अगर आधा नहीं होता तो इसको हलंत किया होता तब भी ये आधा माना जाता है। प्रत्यय मूल रूप से क्या होते हैं? तो सही उत्तर है देखिए शब्दांश। निम्नलिखित शब्द में कौन सी स्त्रीवाची प्रयुक्त प्रत्यय हुआ है? तो देखिए इसका जो सही उत्तर होगा वो होगा आपका विकल्प नंबर डी, इका। बालिका में क्या है देखिए इका। बहुव्रीहि समास में क्या होता है? ठीक है, 82 का देखिए विकल्प नंबर सी, तीसरा पद प्रधान होता है। अधोलिखित पद का सही विग्रह क्या है? तो कमल नयन है देखिए, इसका सही विग्रह करना है आपने। तो 83 का सही उत्तर क्या होना चाहिए आपके अनुसार? कमल जैसे नयनों वाला, विकल्प नंबर बी। निम्नलिखित पद में प्रयुक्त समास का नाम क्या है? मृगलोचनी। तो इसका जो सही उत्तर होगा देखिए बहुव्रीहि समास। निम्नलिखित में से कर्मधारय समास कौन सा है? तो सही उत्तर है देखिए आपका विकल्प नंबर सी, दीर्घबाहु। पुतलियां बदलना का सही अर्थ क्या होता है? इसका उत्तर होगा देखिए मरणासन होना। पीठ पर हाथ फेरना का सही अर्थ क्या है? तो पीठ पर हाथ फेरने का सही अर्थ जो है देखिए यह शाबाशी देना। निम्नलिखित शब्द का संधि विच्छेद कीजिए, उच्छिष्ट। तो इसका जो सही संधि विच्छेद है देखिए उत जमा शिष्ट, विकल्प नंबर बी। निम्नलिखित की संधि कीजिए, अति जमा अल्प, अत्यल्प, विकल्प नंबर सी इसका क्या होगा? सही उत्तर होगा। अगला प्रश्न हम देख लेते हैं, रस सिद्धांत के संस्थापक आचार्य कौन थे? तो ये थे भरत मुनि। वक्रोक्ति जीवितम किसकी रचना है? तो ये है देखिए विकल्प नंबर सी, कुंतक की। आलोचना शब्द किस धातु से बना है? तो ये है आपका लोच धातु से। आश्रय की चेष्टाओं को क्या कहते हैं? यह है आपके अनुभाव। श्रृंगार रस का स्थायी भाव क्या है? तो श्रृंगार रस का जो स्थायी भाव है देखिए ये है विकल्प नंबर सी, रति। 95 है विभत्स रस का स्थायी भाव क्या होता है? जुगुप्सा। 95 का डी। 96 श्लेष का शाब्दिक अर्थ क्या है? तो ये है आपका जुड़ा हुआ। जब वक्ता द्वारा कही बात का श्रोता कोई और ही अर्थ लगाता है तो वहां कौन सा अलंकार होता है?
तो सही उत्तर होगा विकल्प नंबर सी, आपका वक्रोक्ति। छंद सूत्र के रचयिता कौन थे? 98 देखिए, इसका जो सही उत्तर है विकल्प नंबर सी, आचार्य पिंगल। किस छंद के प्रत्येक चरण में 16 मात्राएं होती हैं? तो 16 मात्राएं होती है आपके विकल्प नंबर सी देखिए चौपाई में। लक्षणा शब्द शक्ति के कितने भेद हैं? तो लक्षणा शब्द शक्ति के भेद हैं आपके पास दो। किस दर्शक ने कक्षा कक्ष में प्रबोध की या मॉनिटरी व्यवस्था विकसित की? तो 101 का देखिए सही उत्तर क्या होगा? वैदिक। निम्न में से कौन सी विशिष्टता गांधी जी से संबंधित नहीं है? तो 102 का देखिए क्या होगा सही उत्तर विकल्प नंबर सी, स्वधर्म। किसी राष्ट्रीय राष्ट्र का भविष्य सुनिश्चित कहाँ पर होता है? पाठशाला में। सही उत्तर होगा आपका ए। मध्याह्न भोजन योजना मिड डे मील स्कीम आरंभ की गई थी, तो ये हुई थी उन्नीस सौ पंचानवे में। शिक्षा का अधिकार अधिनियम लागू होता है, तो शिक्षा का अधिकार अधिनियम लागू होता है किसके लिए? ये देखिए विकल्प नंबर डी, छः से चौदह वर्ष के बच्चों के लिए। मनोविज्ञान अध्ययन है, तो ये किसका अध्ययन है? चेतना का। किसने बताया कि बुद्धि एक सहजात सामान्य संज्ञानात्मक योग्यता है? तो सही जो उत्तर होगा देखिए इसका वो होगा आपका विकल्प नंबर ए, साइरिल बर्ट। ठीक है, एक बारह वर्षीय बालक की मानसिक उम्र जिसकी बुद्धि लब्धि आईक्यू 90 है होगी, तो सही जो उत्तर है इसका देखिए वो होगा आपका विकल्प नंबर बी, दस अशारिया आठ वर्ष। पाठशाला में सर्वोत्तम अभिप्रेरक मोटिवेटर कौन है? तो 109 का देखिए विकल्प नंबर डी, विषय अध्यापक, है ना। निम्नलिखित में से कैसा व्यक्तित्व की जन्मजात सहनीय विशिष्टता है? तो सही उत्तर होगा आपका विकल्प नंबर सी, मिजाज। कौन सी एक उत्तम परीक्षण की विशेषता नहीं है? तो सही उत्तर है इसका विकल्प नंबर डी, साततय। भारतीय शिक्षा आयोग का नाम है, तो देखिए इसका जो सही उत्तर था हंटर कमीशन आयोग। नेक्स्ट देखिए, एक अच्छे शिक्षक में होना चाहिए, तो अंतर्व्यक्तिक कौशल्य, वैचारिक स्पष्टता, संप्रेषणीय कौशल्य या फिर ये सभी। तो इसका जो सही उत्तर होगा ये सभी। एनसीईआरटी की स्थापना कब हुई थी? तो सही उत्तर है विकल्प नंबर बी, 1961। शिक्षा में बौद्धिक लक्ष्य पर जोर दिया गया था, तो सही उत्तर है विकल्प नंबर बी, ग्रीक में। शिक्षा पर शासकीय नीति के संबंध में शिक्षा है एक अनन्य, तो सही उत्तर क्या होगा इसका? विकल्प नंबर बी देखिए, निवेश। भाषा प्रयोगशाला का उपयोग किया जाता है, 117 का होगा आपका विकल्प नंबर बी, कौन सा है देखिए, भाषा कौशल्य के लिए। शिक्षण की मुख्य उच्चतर तकनीक क्या है? यह आपका सेमिनार। बुनियादी शिक्षण मॉडल का विकास किया गया था, आ, किया गया किसके द्वारा? देखिए 119 का क्या होगा? विकल्प नंबर सी रॉबर्ट ग्लासर के द्वारा। बहुविध बुद्धि का सिद्धांत दिया गया, तो ये दिया गया था गार्डनर द्वारा, विकल्प नंबर ए। साहित्य अकादमी का अध्यक्ष कौन है? चंद्रशेखर कंबार, विकल्प नंबर बी इसका क्या होना था? सही उत्तर होना था। अंडर 19 क्रिकेट विश्व कप 2018 किस देश ने जीता? ये जीता था भारत ने, विकल्प नंबर ए इसका क्या था? सही उत्तर था। नेपाल का नया प्रधानमंत्री फरवरी 2018 में कौन बना? के पी शर्मा ओली। ठीक है, नीति आयोग द्वारा 2018 में अठारह में जारी स्वास्थ्य सूचकांक में बड़े राज्यों में किसे प्रथम स्थान प्राप्त हुआ है? तो देखिए इसका जो सही उत्तर था विकल्प नंबर ए केरल। भारत का कौन सा तैराक फरवरी 2018 में एशियन सेवन चैलेंज पूरा करने वाला दुनिया का सबसे युवा तैराक बन गया है? सही उत्तर है देखिए विकल्प नंबर ए रोहन मोरे। 126 है देखिए, एक संख्या के पंद्रहवें भाग, बारहवें भाग तथा सातवें भाग का योग तेरह सौ तिरपन है तो संख्या क्या है? तो इसका जो सही उत्तर होगा देखिए वो होगा विकल्प नंबर डी 4620। एक वृत्त का क्षेत्रफल एक वर्ग के क्षेत्रफल के समान है, इनके परिणाम का परिमाप का अनुपात क्या है? तो इसका सही उत्तर होगा देखिए वो होगा विकल्प नंबर डी 127 का। क्लियर है। नेक्स्ट देखिए, यदि R E A S O N का कोड नंबर पाँच और बिलीव्ड का कोड नंबर सात हो तो इसी पैटर्न में गवर्नमेंट का कोड नंबर क्या होगा? इसमें से कौन एक क्षार नहीं है? तो इसका जो सही उत्तर होगा देखिए विकल्प नंबर डी सही होगा, C two H two O H. शरीर में ताप नियंत्रण का केंद्र क्या है? ठीक है, 130 है देखिए, इसका जो सही उत्तर है विकल्प नंबर ए हाइपोथैलेमस। ठीक है, इकतीसवां प्रश्न है देखिए, कौन शेष तीनों से भिन्न है? तो इसका जो सही उत्तर है देखिए विकल्प नंबर ए भूतापीय ऊर्जा। निम्नलिखित में से कौन सा यौन संचारित रोग नहीं है? तो इसका जो सही उत्तर होगा हेपेटाइटिस। ठीक है, ग्लोबलाइजेशन विधि में लोहे को जंग से बचाने के लिए किसकी पतली परत चढ़ाई जाती है? तो ये है सही देखिए जिंक की। तहकीक हिंद नामक पुस्तक किसने लिखी है? अल्बेरूनी। वैशेषिक दर्शन किससे संबंधित है? तो ये है देखिए विकल्प नंबर बी कणाद से। किस शासक को सेंड्रोकोटस भी कहा गया है? तो सही उत्तर होगा विकल्प नंबर ए चंद्रगुप्त मौर्य। चेर की राजधानी कहाँ थी? एक सौ सैंतीसवां प्रश्न है देखिए, इसका जो सही उत्तर होगा विकल्प नंबर डी वंजी। ठीक है, तराइन का प्रथम युद्ध कब हुआ था? तो विकल्प नंबर डी उन्नीस सौ, सॉरी, ग्यारह सौ इक्यानवे में। किस दिल्ली सुल्तान ने सिज्जा नामक प्रथा की शुरुआत की थी? तो ये थे आपके विकल्प नंबर तीन देखिए बलबन, है ना। किस मुगल शासक को जिंदा पीर कहा जाता है? तो विकल्प नंबर सी औरंगजेब। किस शासनकाल में संधि का विलय 1843 ईस्वी ब्रिटिश क्षेत्र में किया गया? तो सही उत्तर होगा विकल्प नंबर डी लॉर्ड एलनबरो। अठारह सौ छियानवे में न्यूयॉर्क में वेदांत सोसाइटी का गठन किसने किया था? तो ये था विकल्प नंबर देखिए आपका एक सौ बयालीस का बी, स्वामी विवेकानंद। करो या मरो नारा किसने दिया था? ये दिया था विकल्प नंबर डी देखिए, महात्मा गांधी जी ने। सबसे अधिक चमकीला तारा, विकल्प नंबर सी इसका क्या होगा? सही उत्तर होगा साइरस। पृथ्वी का औसत घनत्व ग्राम प्रति घन सेंटीमीटर कितना है? तो सही उत्तर है देखिए विकल्प नंबर बी पाँच अशारिया पाँच दो। चूना पत्थर की रूपांतरित चट्टान क्या है? ठीक है, तो सही उत्तर है डी संगमरमर। वलित पर्वत नहीं है, तो ये है आपका विकल्प नंबर डी विंध्याचल। पंपास घास के मैदान किस देश से संबंधित हैं? तो ये है अर्जेंटीना। मेडागास्कर द्वीप किस महासागर में स्थित है? विकल्प नंबर सी है देखिए हिंद महासागर। झीलों का देश किसे कहा जाता है? यह है फिनलैंड। भारत का दक्षिणतम बिंदु, तो भारत का दक्षिणतम बिंदु जो है इंदिरा पॉइंट। सरसों का सर्वाधिक उत्पादन किस राज्य में होता है? यह है राजस्थान। इरुला जनजाति किस राज्य से संबंधित है? तो यह है तमिलनाडु। सबसे बड़ा व व्यस्त बंदरगाह, सबसे बड़ा और व्यस्त जो बंदरगाह है देखिए विकल्प नंबर डी मुंबई। फिर है भितरकनिका अभ्यारण्य किस राज्य में स्थित है? तो इसका जो सही उत्तर होगा देखिए विकल्प नंबर सी ओडिशा। भारतीय संविधान की छठी अनुसूची में किस राज्य के प्रशासन के बारे में प्रावधान नहीं है? एक सौ छप्पन का देखिए क्या होगा विकल्प नंबर डी मणिपुर। भारत में पहली आपातकालीन स्थिति की घोषणा किस वर्ष हुई थी? तो ये हुई थी देखिए विकल्प नंबर सी उन्नीस सौ बासठ में। ठीक है, राज्यसभा के सदस्य कितनी अवधि के लिए निर्वाचित किए जाते हैं? तो राज्यसभा के जो सदस्य हैं देखिए वो हैं आपके विकल्प नंबर डी छः वर्ष के लिए। भारत में सर्वप्रथम किस राज्य में लोक अदालतों का गठन किया गया? 159 का क्या होगा सही उत्तर सी महाराष्ट्र। संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत वित्त आयोग का गठन किया जाता है? यह है 280। नीति आयोग का गठन किस वर्ष में किया गया है? तो नीति आयोग का जो गठन किया गया है देखिए ये गया है आपका विकल्प नंबर डी 2015। भारत में बीमा क्षेत्र की शुरुआत कब हुई थी? 1918। स्टैंड अप इंडिया अभियान योजना कब प्रारंभ हुई? विकल्प नंबर डी 2016। प्रदेश में प्रसिद्ध राधेश्याम मंदिर कहाँ स्थित है? तो यह है बिलासपुर। एक सौ चौंसठ का देखिए क्या होगा बी। एक सौ पैंसठ है उदयपुर का पूर्व नाम था। उदयपुर का जब पूर्व नाम है देखिए वो है मार्कुल। एक सौ पैंसठ का क्या होगा बी होगा। 166 हिमाचल प्रदेश में सबसे कम जनसंख्या घनत्व वाला जिला लाहौल स्पीति। प्रदेश की स्पीतियन जनजाति को किस अन्य नाम से जाना जाता है? तो यह आपकी बोहट। हिमाचल प्रदेश में कहाँ हॉकी स्टेडियम का निर्माण हुआ है? तो हॉकी स्टेडियम का जो निर्माण हुआ देखिए 168 शिलारू में। ठीक है, C. Antonym of the word indiscretion. ठीक है, तो इसका जो सही उत्तर है देखिए विकल्प नंबर ए है ना।
अगला है देखिए एक सौ सत्रहवां और आखिरी प्रश्न, ये कहते हैं कि द रिडली हिज एनिमीज, ठीक है, तो इसका जो सही उत्तर है देखिए विकल्प नंबर बी फॉरगिव, है ना। तो ये थे कुल मिला के एक सौ सत्तर प्रश्न कि कहाँ कहाँ से ये प्रश्न पूछे गए थे। आप लोगों को आइडिया लग गया होगा कि किस तरीके का प्रश्न जो है पूछा जाता है। कोई खास प्रश्न नहीं है इसमें जो बिल्कुल ज़्यादा डीप हो। एच पी जी के से कुछ एक प्रश्न हैं देखिए, कुछ एक हमारे हिस्ट्री से हैं, कुछ एक पॉलिटी से हैं। तो मतलब मेन मेन चीज़ें आपने फोकस करनी है, जैसे मैंने आरंभ में ही कहा है। मेनली आपको अपना हिंदी लिटरेचर को पहले स्ट्रॉन्ग कर लीजिए, फिर उसके बाद जो अपना ग्रामर है उसको स्ट्रॉन्ग कर लेंगे, और जो आपका टीचिंग है उसको थोड़ा सा स्ट्रॉन्ग कर लेंगे, और साथ ही साथ आपका जो एच पी जी के है वहाँ पर फोकस करने की थोड़ी सी ज़्यादा ज़रूरत है। तो फिलहाल आज के लिए इतना ही दोस्तों। अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ इसे लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के बीच में शेयर कीजिए और चैनल को subscribe करना बिल्कुल भी न भूलें, ताकि आप तक हमारी हर वीडियो समय पर पहुंचती रहे।